So hello everyone, this is CA Sanidhya Saraf, your friend, mentor and coach. So again कैसे हैं आप लोग? उम्मीद कर रहा हूँ कि आपकी प्रिपरेशंस अच्छी चल रही है, राइट? सो देखना, आज इस वीडियो के अंदर एक छोटा सा टेक्निक है, छोटा सा टिप है रादर I will say, कि आप जब भी पढ़ाई कर रहे हो ना तो हमेशा फाइव मिनट को बहुत इंपॉर्टेंस दो। What is five minutes? Five minute का सिंपल मतलब है यार कि when ever you are studying, जब भी आप पढ़ रहे हो, जब भी आप कुछ कर रहे हो, जब भी आपको लग रहा है ना कि यार आपका कॉन्सेंट्रेशन डाइवर्ट हो रहा है, whenever you feel that you are not able to concentrate, तो आपको क्या करना है, पाँच मिनट लेना है अपने लिए, और पाँच मिनट के अंदर थोड़ा बहुत आपको क्या करना है, या तो फिजिकल स्ट्रेचिंग करना है बॉडी का, या फिर मेडिटेशन करना है। That five minutes of physical stretch और that five minutes of meditation is actually going to work for you, right? Uh, दिन भर में हमें उतना समय नहीं मिलता, हमें उतना टाइम नहीं मिलता कि हम एक घंटा अलग से फिजिकल एक्सरसाइज को दे पाएँ, वर्क को दे पाएँ, इन चीज़ों को दे पाएँ। लेकिन दिन भर अगर हम पाँच पाँच मिनट करके समय निकालते रहें, फाइव मिनट्स पढ़ने का मन नहीं कर रहा, let me take out five minutes, let me do jogging for five minutes, let me just do running for five minutes, let me scratch it out for five minutes, right? तो अगर मैं सिर्फ पाँच पाँच मिनट का भी प्रिंसिपल फॉलो करूँ ना कि जब भी, जब भी मेरा कंसंट्रेशन डाइवर्ट हो रहा है, पाँच मिनट एक्सरसाइज कर लेना है, पाँच मिनट राउंड लगा लेना है, पाँच मिनट मेडिटेशन कर लेना है, तो ये पाँच मिनट कर करके कर करके आप इतना कुछ कर जाओगे कि आप सोच भी नहीं सकते हो। और ये जो सारी चीजें हैं, ये जो पाँच पाँच मिनट आप निकाल रहे हो for this things, this is actually going to help you out. आपके स्टडीज के इफेक्ट को वो कंपाउंडिंग वे में इंक्रीज करेगा। आपका कंसंट्रेशन, आपका फोकस इस तरीके से इंक्रीज होगा कि आपका जो स्टडीज है, आपका जो स्टडीज का एफिशिएंसी है वो मैनीफोल्ड टाइम्स इंक्रीज होगा। लेकिन प्रोवाइडेड कि you give importance to this five minutes. हर पांच मिनट का समय बहुत इंपॉर्टेंट है, पांच मिनट पढ़ाई के बीच निकालना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कभी-कभी ऐसा होता है कि इंसान सोचता है कि अरे यार पांच मिनट ही तो है मेरे पास, five minutes, only five minutes I have, सिर्फ पांच दस मिनट है मेरे पास, क्या पढ़ लूं मैं, और ये सोच के वो पढ़ाई नहीं करता। लेकिन अगर वो पाँच पाँच मिनट करके भी अगर एक साल पहले से पढ़ना स्टार्ट कर देता तो सोचो भाई कि उसने एक साल के अंदर कितनी पढ़ाई कर ली होती। Just imagine ten, ten to fifteen minutes a day, यानी महीने के अंदर कितने हो गए भाई, चार सौ साढ़े चार सौ मिनट हो गए, यानी कि लगभग कितना आवर्स हो गया, एट आवर्स हो गया, यानी साल में कितने आवर्स हो गए, नाइन्टी सिक्स आवर्स हो गए। तो आपने उतना घंटा वेस्ट कर दिया है और आपने अपने लाइफ के उतने आवर्स आप सोच सकते हो, कैलकुलेट कर सकते हो, वेस्ट कर दिया है। सो कभी-कभी अपन सोचते हैं कि यार पाँच मिनट के क्या वैल्यू है, पाँच मिनट से क्या मिलेगा, for everything we give the same excuse. कोई कहता है आपसे मेडिटेशन कर लो, वॉकिंग कर लो, एक्सरसाइज कर लो, यार पाँच मिनट तो टाइम है, पाँच मिनट में क्या होगा, पढ़ लेते हैं, अरे पाँच मिनट में क्या होगा। लेकिन ये जो पाँच मिनट है, इस पाँच मिनट का साइकिल ऐसा है कि अगर आपने पाँच मिनट को यूटिलाइज करना स्टार्ट कर दिया ना, तो वो फाइव मिनट्स कर करके कर करके आपको कंपाउंडिंग बेनिफिट दे जाएगा। So this is the five minutes power. So do utilize this five minutes thing. Whenever you get five minutes, make sure you are utilizing that. या तो पढ़ने के लिए यूटिलाइज कर रहे हो, या फिर अपने बाकी जो फिजिकल रिक्वायरमेंट्स है उसके लिए यूटिलाइज कर रहे हो। पढ़ाई करते वक्त जब भी थक जा रहे हो, कंसंट्रेशन नहीं बैठ पा रहा है, फोकस जो है वो डाइवर्ट हो रहा है, पाँच मिनट क्या कर लेना, फिजिकल स्ट्रेचिंग कर लेनी है, मेडिटेशन कर लेना है, and believe me you will get back to track, right.
So again this was the tip for today. आज से इंप्लीमेंट करना स्टार्ट करो, बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। I can give you a guarantee कि आपको बेनिफिट ज़रूर मिलेगा और बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। एंड अगर आपको लगता है कि uh, ये जो initiative again this is beneficial for you, don't forget to like the video, share the video and साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना by clicking the bell icon. All the very best, love you और टेक केयर।